Good morning, dear friends, and greetings in the name of the Lord.
सुप्रभात मेरे मित्रों और प्रभु यीशु मसीह के नाम में मैं आप सबका अभिवादन करता हूँ।
And we praise God for His faithfulness in bringing us into this new day.
और हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर का उसकी विश्वास योग्यता के लिए कि वो एक और नए दिन में हमें ले आया है।
So let us be silent in His presence for a few minutes
और होने दे कुछ क्षणों के लिए हम उसकी उपस्थिति में शांत हो जाएं
and listen to God's voice.
और हम परमेश्वर के वाणी को सुने,
It's a voice through His Word.
उसकी वो वाणी जो उसके वचन से हमें मिलती है।
So let us meditate on the Gospel according to St. Matthew chapter 25, verses 14 to 30.
और मती मत्ती रचित सुसमाचार उसका 25वां अध्याय 14वें वचन से आज की सुबह हम अपने मनन को रखेंगे।
Go ahead.
क्योंकि यह उस मनुष्य की सी दशा है जिसने परदेश जाते समय अपने दासों को बुलाकर अपनी संपत्ति उनको सौंप दी। उसने एक को 5 तोड़े, दूसरे को 2 और तीसरे को 1, अर्थात हर एक को उसके सामर्थ्य के अनुसार दिया, और तब परदेश चला गया। तब जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने तुरंत जाकर उनसे लेन देन किया और 5 तोड़े और कमाए। इसी रीति से जिसको 2 मिले थे उसने भी 2 और कमाए, परंतु जिसको 1 मिला था उसने जाकर मिट्टी खोदी और अपने स्वामी के रुपए छिपा दिए। बहुत दिनों के बाद उन दासों का स्वामी आकर उनसे लेखा लेने लगा। जिसको 5 तोड़े मिले थे उसने 5 तोड़े और लाकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे 5 तोड़े सौंपे थे, देख मैंने 5 तोड़ों को 5 तोड़े और कमाए हैं। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में सहभागी हो। और जिसको 2 तोड़े मिले थे उसने भी आकर कहा, हे स्वामी, तूने मुझे 2 तोड़े सौंपे थे, देख मैंने तो 2 तोड़े और कमाए। उसके स्वामी ने उससे कहा, धन्य है अच्छे और विश्वास योग्य दास, तू थोड़े में विश्वास योग्य रहा, मैं तुझे बहुत वस्तुओं का अधिकारी बनाऊंगा, अपने स्वामी के आनंद में सहभागी हो। तब जिसको 1 तोड़ा मिला था उसने आकर कहा, हे स्वामी, मैं तुझे जानता था कि तू कठोर मनुष्य है, तू जहाँ कहीं नहीं बोता वहाँ काटता है और जहाँ कहीं नहीं छींटता वहाँ से बटोरता है। इसलिए मैं डर गया और जाकर तेरा तोड़ा मिट्टी में छिपा दिया। देख जो तेरा है वह यह है। उसके स्वामी ने उससे उसे उत्तर दिया, हे दुष्ट और आलसी दास, जब तू यह जानता था कि जहाँ मैंने नहीं बोया वहाँ से काटता हूँ और जहाँ मैंने नहीं छींटा वहाँ से बटोरता हूँ, तो तुझे चाहिए था कि मेरा रुपया सर्फों को दे देता, तब मैं आकर अपना धन ब्याज समेत ले लेता। इसलिए वह तोड़ा उससे ले लो और जिसके पास 10 तोड़े हैं उसको दे दो, क्योंकि जिसके पा-, जिस किसी के पास है उसे और दिया जाएगा और उसके पास बहुत हो जाएगा, परंतु जिसके पास नहीं है उससे वह भी जो उसके पास है ले लिया जाएगा, और इस निकम्मे दास को बाहर के अंधेरे में डाल दो, जहां रोना और दांत पीसना होगा। आमीन।
I'm sure all of you are very familiar with this parable that Jesus, um, uh, told.
और मुझे पूरी आशा है कि आप सबको इस दृष्टांत के विषय में ज्ञान है जो यीशु ने सुनाया।
And so let us, uh, go through this parable and, uh, try to understand what Jesus Christ is really teaching us.
और आइए हम इस दृष्टांत से होकर के निकलेंगे और इस बात को समझने की चेष्टा या कोशिश करेंगे कि यीशु सच में हमें क्या सिखाना चाहता है।
The point of this parable was twofold.
और इस दृष्टांत के दो पहलू हैं।
N-, Number one, while Jesus is away, the believer is to do something.
पहला, जब यीशु मसीह अभी नहीं आगमन में नहीं आया है, जबकि वो दूर ही है, विश्वासियों को कुछ करना है।
That is, that means he has to work.
इसका मतलब है विश्वासियों को काम करना है।
And secondly, while Jesus is away, the believer also is to know something.
दूसरा बात, जबकि यीशु मसीह का आगमन अभी नहीं हुआ है और वो दूर है, विश्वासियों को कुछ जानना भी है
Who is the man who went on a long journey?
कि कौन है वो मनुष्य जो एक लंबी यात्रा पर गया,
The Lord Jesus Christ.
और वो है प्रभु यीशु मसीह।
Now, after his earthly life
और अपने पृथ्वी के जीवन के पश्चात
and ac-, accomplishing of, uh, his purpose in, uh, coming into the world,
और अपने उद्देश्य को इस संसार में संपूर्ण करने के पश्चात जो इस संसार में आने के बाद था,
Jesus Christ went back to heaven.
यीशु मसीह वापस स्वर्ग की ओर निकल गया
And he is in heaven, seated at the right hand of God.
और वो स्वर्ग में है, परमेश्वर के दाहिने हाथ पर विराजमान।
And Jesus Christ in this parable is dealing with his ascension and his return.
और यीशु मसीह अपने इस, आ, इस दृष्टांत में बात करता है अपने स्वर्गारोहण और अपने वापस आग, आगाम, आगमन के बारे में।
Now, he went on a long journey,
और वो एक लंबी यात्रा पर गया,
referring to his ascension.
जिसका मतलब है उसका स्वर्गारोहण,
And then he returned and asking account of, uh, the his servants.
और उसके पश्चात उसका आगमन दोबारा होगा जब वो अपने दासों से लेखा जोखा लेगा।
That is what is going to happen when he returns.
और ऐसा ही होगा जब यीशु का आगमन होगा।
And, uh, these, uh, uh, also have other references in the Bible.
और इन बातों का वच-, पवित्र बाइबल में और भी जगह इस बात को लेकर वचन मौजूद है।
Uh, the Gospel according to Saint John, chapter 14, uh, verses 2 to 3 describes his going back to heaven.
और यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका चौदहवां अध्याय दूसरा और तीसरा वचन बात करता है उसके स्वर्गारोहण या वापस स्वर्ग जाने के विषय में।
Then Acts chapter 2, verses 33 to 35,
और प्रेरितों के कार्य उसका दूसरा अध्याय तैंतीसवें वचन से लेकर पैंतीसवें वचन तक,
and talking about, uh, the, the gifts of the Holy Spirit we see send upon his disciples.
जो बात करता है पवित्र आत्मा के उन वरदानों के विषय में जो उसने अपने चेलों के ऊपर भेजे हैं।
Acts chapter 2, verses 33 to 35.
प्रेरितों का कार्य उसका दूसरा अध्याय तैंतीसवें वचन से लेकर पैंतीसवें वचन तक।
And, uh, we read in this passage,
और इस वचन में हम इस बात को पढ़ते हैं,
um, uh, it says, For David did not ascend into the heaven, but he himself says, The Lord said to my Lord, sit at my right hand until I make your enemies your footstool. Let all the house of Israel, um, therefore know for certain that God has made him both Lord and Christ.
इस प्रकार परमेश्वर के दाहिने हाथ से सर्वोच्च पद पाकर और पिता से वह पवित्र आत्मा प्राप्त करके जिसकी प्रतिज्ञा की गई थी उसने उड़ेल दिया। और जो तुम्हें देखते और सुनते हो, क्योंकि दाऊद तो स्वर्ग पर नहीं चढ़ा, परंतु वह आप कहता है, प्रभु ने मेरे प्रभु से कहा, मेरे दाहिने हाथ बैठ, जब तक कि मैं तेरे बैरियों को तेरे पावों तलों की चौकी ना बना दूं।
And this is also talking about what Jesus will do once he ascended into heaven.
और ये बात करता है वचन इस विषय में कि यीशु क्या करेगा जब उसका स्वर्गारोहण होगा।
Then in chapter, uh, chapter 5, verse 35, Acts 31, 31, verse 31.
और प्रेरितों के कार्य पांचवें अध्याय और इकतीसवें वचन में,
We read here, um, God exalted him at his right hand as leader and savior to give repentance to Israel and forgiveness of sin.
उसी को परमेश्वर ने प्रभु और उद्धारकर्ता ठहराकर अपने दाहिने हाथ पर उच्च कर दिया कि वह इजरायलियों को मन फिराव की शक्ति और पापों की क्षमा प्रदान करे।
So through this parable, he has been dealing with his ascension and, uh, his present ministry, and also, uh, the what happens at his, uh, coming again, return.
और इस दृष्टांत के द्वारा प्रभु यीशु मसीह बता रहा है अपने स्वर्गारोहण के विषय में, उसकी वर्तमान की सेवकाई के विषय में, और क्या होगा जब उसका दोबारा आगमन इस पृथ्वी पर होगा।
And this exalted Lord and Savior
और ये ऊंचा उठाया गया प्रभु परमेश्वर और उद्धारकर्ता
Has entrusted his properties to his servants.
उसने अपनी संपत्तियों को अपने दासों को सौंपा है भरोसे के साथ।
Who are his servants?
और कौन है उसके दास?
The believers, the followers of Jesus Christ.
विश्वासी, वे जो प्रभु यीशु मसीह के पीछे चलते हैं, हर एक विश्वासी।
Every believer. And what are his properties?
और उसकी संपत्तियां क्या हैं?
His properties are gifts,
और उसकी संपत्तियां हैं वरदान, योग्यताएं और तोड़े
abilities, talents, and responsibilities, which is uh, in Ephesians chapter 4, verse 8 says,
और वो जिम्मेदारियां। और इफिसियों की पत्री चौथा अध्याय आठवें वचन में लिखा है, जब उसका स्वर्ग आरोहण हुआ
when he ascended into heaven, he gave gifts to people, his, to his people.
तब उसने अपने लोगों को वरदान दिए
And in giving his property to his servants,
और अपने दासों को अपनी संपत्ति सौंपने के द्वारा,
uh, meaning to the believers,
जिसका मतलब है विश्वासी,
our Lord is showing his, uh, number one, confidence.
हमारा परमेश्वर दिखा रहा है पहली बात अपने भरोसे को,
Confidence in the believers.
विश्वासियों पर भरोसा।
And if you are a follower of Jesus Christ,
और अगर आप प्रभु यीशु मसीह के एक अनुयायी हैं,
everyone has some abilities to do.
हर एक के पास कुछ ना कुछ योग्यता है।
No one can say, I can't do anything.
कोई भी ऐसा नहीं है जो ये कह, कह सके कि मैं कुछ भी नहीं कर सकता।
And my friend, Jesus Christ has put so much confidence in his followers.
और मेरे मित्रों, कि यीशु मसीह ने अपने अनुयायियों के ऊपर बहुत भरोसा रखा है, जिसका मतलब है आप।
That means you. If you consider yourself a believer,
और अगर आप अपने आप को एक विश्वासी समझते हैं,
that's why he sent the Holy Spirit upon you.
और इसीलिए उसने पवित्र आत्मा को आपके ऊपर भेजा, और पवित्र आत्मा के द्वारा
Through the Holy Spirit, there are so many gifts.
कई सारे तोहफे हैं।
And in spite of all the failures, uh, uh, of his disciples,
और अपने चेलों की इतनी सारी असफलताओं के पश्चात भी
Jesus nevertheless depended on them.
यीशु फिर भी उन्हीं चेलों पर निर्भर रहा।
How much confidence he has shown to them
और कितना भरोसा और हियाव उसने अपने चेलों के प्रति दिखाया और आपको और मेरे ऊपर दिखाया है।
and shown to you and me. And, uh, he gave you certain gifts.
और उसने आपको कुछ तोहफे या वरदान दिए हैं।
And, uh, the second thing is tremendous responsibility
और जो दूसरी बात है, और बड़ी बड़ी जिम्मेदारियां
the believers has.
विश्वासियों को सौंपी गई हैं।
You as a believer,
और आप जो एक विश्वासी हैं,
you have tremendous responsibility to accomplish on behalf of your Lord and Savior Jesus Christ.
तब आपके पास बड़ी जिम्मेदारियां हैं प्रभु यीशु मसीह के लिए पूरी करने के लिए।
And the word dunamis,
और जो शब्द डोनामिस है, जिस
is used for ability,
इसका प्रयोग किया गया है योग्यता के लिए, जिसका मतलब है सामर्थ्य,
which means power. And, uh, thus the ability to do something for God.
जिसका मतलब है कि वो योग्यता कि आप परमेश्वर के लिए कुछ करने पाएं।
And he knows each of us has a different gifts, abilities.
और वो परमेश्वर जानता है कि हम सबके पास अलग-अलग योग्यताएं हैं, और इसलिए
And therefore, it is expected of us
इस बात को हमसे आशा लगाई गई है
we, that we work while the master is waiting for the return.
कि हम कार्य करते रहें जबकि जो हमारा स्वामी है वो अपने आगमन के लिए आता है।
And that should be our own expectation.
और ये हमारी आशा होनी चाहिए कि हमारा परमेश्वर जल्द आ रहा है।
Our Lord is returning soon. What your gift, you know it.
और आपका तोड़ा क्या है आप जानते हैं।
Maybe the gift of singing, or playing music, or teaching Sunday school class,
हो सकता है गीत गाने का तोड़ा, या हो सकता है यंत्र बजाने का, या संडे स्कूल में शिक्षक या पढ़ाने का,
or witnessing for Jesus.
या यीशु के लिए गवाह ठहरने का।
And tremendous ability in, in interceding and praying for the souls.
और बड़ी-बड़ी जिम्मेदारियां कि आप आत्माओं के लिए मध्यस्थता की प्रार्थना करते हैं, उन पे के लिए गवाह ठहरते हैं।
Some have tremendous ability personally to talk to people about Jesus.
और कईयों के पास बड़ी अच्छी और अद्भुत योग्यता है कि वो एक व्यक्तिगत रूप से आमने सामने व्यक्तियों के लिए गवाह ठहरने पाते हैं।
No matter what your gift is,
ये मायने नहीं रखता कि आपका तोड़ा क्या है।
it is expected that you do it faithfully while you are waiting for the master to return.
ये आपसे आशा लगाई गई है कि आप विश्वास योग्यता के अनुसार इस बात को करें जब आप स्वामी का इंतजार करते हैं।
And then we notice the first two servants immediately began to fulfill their commission.
और इस बात को हम देखते हैं कि जो पहले दो, पहले जो दो दास हैं वो तुरंत ही स्वामी के द्वारा सौंपा गए कार्य को प्रति उत्तर देते हैं।
And by the time their master returned,
और जिस समय तक उनका स्वामी वापस लौटता है,
the first, uh, two servants doubled what was given to them.
जो पहले दो दास हैं उन्होंने जो पैसा उनके हाथों में सौंपा गया था उसे दुगना कर दिया है।
And they did what the master expected them to do.
और उन्होंने वैसा ही किया जो स्वामी उनसे आशा लगाए हुए था,
And because they were faithful to him.
क्योंकि वो अपने स्वामी के प्रति विश्वास योग्य थे।
Uh, the deficiency of the third servant was not his small amount.
और जो तीसरे दास की जो कमियां थी वो कुछ छोटी मात्रा में नहीं थी।
But his lack of faithfulness.
लेकिन वो अब विश्वास योग्यता में कम पाया गया।
Please understand that.
कृपया करके इस बात को समझिए,
Because the master gave all three of them according to their abilities, which he knew very well.
क्योंकि स्वामी ने तो उन्हें उनके सामर्थ्य के अनुसार या योग्यता के अनुसार दिया जो वो भली भांति जानता था।
And even those days, one talent was, uh, e-, equal to what a man's wages were in 20 years.
और उन दिनों में भी एक तोड़े का मतलब था कि एक मनुष्य की दिहाड़ी जो 20 साल तक की, तो कुल मिलाकर एक दिहाड़ी एक तोड़ा दर्शाता था।
In other words, what one man would earn those days in 20 years as wages.
दूसरे शब्दों में, और उन दिनों में इसका मतलब ये था कि एक तोड़े का अनुवाद हम इस प्रकार कर सकते हैं कि एक मनुष्य जितना पैसा 20 सालों में कमा सकता है उन दिनों में।
So you can imagine one talent those days was such a huge, huge amount.
तो आप सोच सकते हैं उन दिनों में एक तोड़ा इतना बड़ा पैसे का मूल्य रखता था,
And that is not a small amount.
और ये कोई छोटा मूल्य नहीं।
And some of us have a habit of looking at our own, uh, gifts or talents, uh, with suddenly you think, oh, what is it? Uh, it is nothing compared to so-and-so's talent.
और हम में से कईयों के पास ये आदत है कि हम दूसरों अपने गुणों या अपने तोड़ों को देखकर ये कहते हैं, अरे मेरा क्या तोड़ा है, अगर मैं अपने तोड़े की उस व्यक्ति से तुलना करूं तो।
Do you think, uh, teaching a Sunday school class is below your worthiness?
क्या आपको ऐसा लगता है कि संडे स्कूल की एक कक्षा को पढ़ाना आपकी योग्यता के नीचे है?
But it is not.
लेकिन ऐसा नहीं है।
What Christ is looking, He has given you that ability. What He is looking is your faithfulness.
और जो मसीह देखता है वो है आपकी विश्वास योग्यता।
The money he received may have been less than the other two received.
हो सकता है वो पैसा जो उसने प्राप्त किया वो दो पहले दातों, दासों से कम था,
Listen to this. Nevertheless, the responsibility and the opportunity were not any less.
लेकिन फिर भी लेकिन वो जिम्मेदारी और मौके बिल्कुल भी कम नहीं थे।
So, my friends, I would like you to meditate on this.
और इसलिए मेरे मित्रों, मैं चाहता हूं कि इस बात पर आप मनन करें
It is whatever your ability to do for the kingdom of God,
और जो कुछ भी आपके तोड़े या योग्यताएं हैं जिनका प्रयोग आप परमेश्वर के राज्य के लिए कर सकते हैं,
consider it as a tremendous responsibility,
इसे आप एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी के रूप में लें
and how much God, the Master Himself, has put His confidence on you.
कि कितना परमेश्वर, परमेश्वर पिता ने जो कि स्वामी है अपने भरोसे को आप पर रखा है
He is looking for your faithfulness,
और वो आपकी विश्वास योग्यता को खोज रहा है और जिसके द्वारा परमेश्वर और अपने स्वामी का आप आदर करने पाएं।
honoring the Master. And I pray that the Holy Spirit will stir up your hearts
और मैं प्रार्थना करता हूँ कि पवित्र आत्मा आपके मनों को घायल करने पाए
and immediately put to use the abilities you have given to you by God, whether it is singing, playing, teaching, or, or uh, counseling, whatever, or praying, whatever it may be.
और वो भी कोई भी तोड़ा या योग्यता जो परमेश्वर ने आपको दिया है, भले ही वो गीत गाना, यंत्र बजाना, शिक्षा देना, उन तोड़ों का प्रयोग आप परमेश्वर के लिए करें,
You do it immediately and for the Lord.
तुरंत ही करने पाए और परमेश्वर के लिए करने पाए।
You are not, not doing for man.
आप मनुष्य के लिए नहीं करते।
Father, in the name of Jesus, I thank you for sending the Holy Spirit.
इसलिए पिता, यीशु के नाम में मैं धन्यवाद करता हूं कि आपने अपनी पवित्र आत्मा को हमारे लिए भेजा है।
Precious Lord,
हमारे बहुमूल्य परमेश्वर,
let every believer of yours, every child of yours,
होने दे तेरा हर एक विश्वासी, तेरा हर एक बच्चा,
be equipped with the power of the Holy Spirit,
होने दे वो तेरी पवित्र आत्मा के सामर्थ्य से सशक्त होने पाए,
enabling him to do what he is supposed to do for the kingdom of God.
ताकि वो उस योग्य ठहरने पाए और उन बातों को करने पाए जिसके लिए तूने उन्हें ठहराया है,
So that at the end of days, when we are called upon to give an account of our abilities,
ताकि इन दिन के अंत के पश्चात जब तू हमें बुलाता है कि हम अपना लेखा जोखा दें उन योग्यताओं के प्रति,
we will joyfully and with humility will be able to say, Here, Master, what you have given to me, I have doubled it for you.
तब हम बड़ी दीनता और आनंद के साथ तुझे ये उत्तर देने पाए कि मेरे स्वामी, जो तूने मुझे दिया उसे मैंने दुगना कर दिया है, यीशु के नाम में, आमीन।
In Jesus' name. God bless you. Have a great day today.
परमेश्वर आप सबको आशीष दे। एक अद्भुत दिन आपका बीते।
This is a wonderful day to live and to serve God.
ये एक अद्भुत दिन है परमेश्वर की सेवा और उसके लिए जीने के लिए।
Amen.
आमीन।